Hello my body friends, welcome to Keep Cooking with Priya आज हम आप तिल लेकर आए हैं Valentine's Day Special Red Velvet Cupcakes की रेसिपी जो की है बिल्कुल Eggless और आज मैं आपके साथ शेर करूँगी एक बहुती simple and quick frosting रेसिपी आज मैं एड्रेस करूँगी सारे issues जो की Red Velvet Cake को perfect बनाने में आपे हैं तो यहाँ पर आप दो तरीके का batter देख सकते हैं दोनों की color में difference notice कर सकते हैं एक है dark brownish और reddish shade में और दूसरा वाला cupcake बना है बिल्कुल perfect bright red तो आज मैं आपके साथ शेर करूँगी वो सारे tips and tricks कैसे इसकी frosting करी जाए और कैसे बनाया जाए perfect Red Velvet Cupcakes जो की हो super soft and super moist बुगे अपने special one को gift कर सकते हैं और इस occasion को और भी special बना सकते हैं तो यहाँ पर आप देखिए red velvet cupcakes कितने beautiful लग रहे हैं और आप अंदर से इनका texture देखिए यह हैं बिल्कुल जालीदार, soft और spongy तो आए स्टार्ट करते हैं इनने बनाना सबसे पहले आप एक bowl ले ले और उसके उपर रखें एक चलनी अब इसमें हो अपने सारे dry ingredients को चानेंगे तो सबसे पहले इसमें डाले 3-4 cup मैदा या refined flour फिर इसमें डाले 1 teaspoon यानि की एक छोटा चमच cocoa powder दो चीजों का ध्यान रखें पहला light colored cocoa powder यूज करें और दूसरा cocoa powder सिर्फ एक छोटा चमच डाले अब फिर इसमें डाले आदा टीजपून बेकिंग पाउडर और एक चुथाई टीजपून बेकिंग सोड़ा अब इन सारी चीजों को अच्छे से चान ले और साइट पे रख दे अब एक दूसरे बोल में हम डालेंगे सारे wet ingredients इसमें डाले तीन बड़े चमच कोई भी neutral flavor का तेल फिर इसमें डाले दो बड़े चमच फ्रेश दही या योगर्ट अब इसमें डाले आदा कप पिसी हुई चीनी अब इसमें डाले एक टीजपून बेनिला एसेंस और आप इसमें डाले curdled milk ये मैंने बनाया है आदा कप दूद में एक छोटा चमच विनेगर डालके इसे मैंने 10 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था और आप देखेंगे कि ये हलका हलका curdled हो गया है तो आप इसे इस बैटर में मिला दे और फिर इसमें डाले 1.4 टी स्पून नीबु का रस अब इन सारी चीज़ों को एक हैंड विस्क की मदद से अच्छे से मिक्स कर ले जब तक कि ये वेल कमबाइन ना हो जाए और अब हम इसमें डालेंगे 1.4 टी स्पून सूपर रेड जल फूट कलर यहाँ पर मैंने सूपर रेड कलर का यूज कर रहा है और इसका लिंक मैंने आपके साथ दिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेर कर दिया है तो इसे अच्छे से मिक्स कर ले और आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना ब्राइट रेड कलर आ गया है अब हम इन वेट इंग्रीडेंस में अपने ड्राइ इंग्रीडेंस मिक्स करेंगे एक हैंड वेस की मदद से बहुत ही जेंटली मिलाते होए आप इसका एक स्मूथ सा बैटर बना ले इसे बिलकुल भी ओवर मिक्स ना करें अब एक स्पैचुला से इसे गैधर कर ले तो यहाँ पर आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं बिलकुल फ्री फ्लोइंग है इसे हम कहते हैं रिबन कंसिस्टेंसी अब हमारा बैटर बिलकुल तयार है एक मफिन ट्रे को हम लाइन करेंगे लाइनर से और एक स्कूब की मदद से इस बैटर को इसमें पोर करेंगे बैटर को बिलकुल भी रेस्ट ना करें इसे हमें इमीडियेटली पोर करना है इस मफिन ट्रे में और फिर हम इसे बेक करेंगे एक प्री हीटेड आवन में 180 डिग्रीज पर करीब 15 मिनिट के लिए तो यहाँ पर मैं इसे सिफ 3-4 तक फिल कर रही हूँ अब आप इसे जेंटली ट्याप करें और फिर इसे हम बेक करेंगे आल्टरनेटिवली आप इसे अवन की जगए कड़ाई में भी बेक कर सकते हैं कैसे बेक करना है इसका मेथर्ड मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेर किया है और रिलेटेड वीडियो भी शेर करी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे कपकेक कितने ब्यूटिफुली बेक हुए है परफेक्ट ब्राइट रेट कालर एक स्क्यूर इंसर्ट करके इसे चेक कर लेते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन निकल के आई है अब हम इसे कवर करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसके उपर की सर्फेस ड्राइट ना हो जाए तो अब हमारे कपकेक्स कंप्लीटली कूल हो चुके है आप यहाँ पर इसका टेक्शर देखिए कितने परफेक्टली और इवनली राइस करे हैं ना अनीवन हीटिंग की वज़े से डॉम शेप है और ना ही यह फ्लैट है बिल्कुल परफेक्ट कपकेक्स मने है और यहाँ पर मैं आपको इसकी स्पंजीनेस दिखाती हूँ देखिए जब मैं इसे प्रेस कर रही हूँ तो यह कितने अच्छे से बाउन्स पैक कर रहा है अब एक सिरेटेड नाइफ की मदद से मैं इसका टॉप इवन कर रही हूँ तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा डॉम शेप हलका सा निकला हुआ है मैं इसे फ्लैटन कर रही हूँ क्योंकि हमें कुछ क्रम्स चाहिए रेड वेल्वेट कपकेक्स के डेकोरेशन के लिए आप चाहें तो इसे करें वरना ये बिल्कुल एक optional step है अब इसे मैं अपने हातों से हलका सा क्रम्बल कर रही हूँ और इन्हें रिजर्व कर रही हूँ बात की डेकोरेशन के लिए तो आईए अब कर लेते हैं कपकेक्स की फ्रोस्टिंग इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है half cup whipping cream हमें एक्तम chilled whipping cream लेना है और इसे beat करना है जब तक की इसमें बिल्कुल stiff peaks नहीं आ जाते तो यहाँ पर मैं इसे electric beater से beat कर रही हूँ और यहाँ मैंने use करा है non dairy whipping cream तो इसमें मैंने कोई भी extra sugar नहीं डाली है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी cream stiff peaks तक beat हो चुकी है अब जब मैं इस bowl को turn कर रही हूँ तो भी cream इसमें से गिर नहीं रही है और अपना shape hold करके है तो बस हमारी cream तयार है frosting के लिए originally red velvet cupcakes में cream cheese की frosting होती है तो अगर आप चाहें तो whipping cream को beat करते time इसमें डाल सकते हैं 1 fourth cup cream cheese पर क्योंकि ये easily available नहीं होती और थोड़ी सी expensive भी आती है तो आज मैं इसमें सिर्फ whipping cream की frosting कर रही हूँ अब आप अपने परसंद की nozzle ले सकते हैं और इससे इन cupcakes पे कोई भी beautiful सा design pipe कर ले तो यहाँ पे मैं इसमें एक flower का design दे रही हूँ और इस bouquet of flowers को आप gift कर सकते हैं अपने loved one को तो definitely आप इस cupcake की recipe को इस Valentine's Day पे try कर सकते हैं and I'm sure it will be a hit तो यह beautiful flower pattern बिलकुल ready है अब हम इसे decorate करेंगे हमारे reserved cake crumbs के साथ तो बस flower के center में cake crumbs को कुछ इस तरीके से sprinkle करें और हमारे red velvet cupcakes बिलकुल तयार है perfect red color आया है और बहुत ही beautiful looking ये frosting करी है मैंने इस पे इस simple recipe को follow करें और आप भी बना पाएंगे ये perfect red velvet cupcakes जो की हैं बिलकुल eggless तो कैसी लगी आपको आज की ये Valentine special red velvet cupcakes की recipe अपना feedback हमें नीचे comment section में बताएं और अगर आपको ये video बसंद आया हो तो please हमारे channel को जरूर subscribe करें thanks for watching